कि और हम आज आपको दिखाने वाली यह कोली साड़ी डेब एकम का हैं इसे मैं ने दो तरीके से किया हुआ है आयों को पसंद लेगा और देखेंगा मैंने कुछ आपने इसे किया हुआ है ने हैं कुछ न्यू तरीके से तो हलोओ शर्ट करते हैं तो यहां पर देख सकते हो मैंने अपनी साड़ी ले ली परपल कलर की मेरी ल तरह की इस साड़ी को प्ला जे ए hell of this बेस्ते हैं वाइज आफ नी नहिंने वाले हूं मैंट वाली हूं मैं पहले आपको बता दो को यह साड़ी मैं ड्रेप नहीं करूंगी तगल की हिए साड़ी कर निकाली थी तो था प्रोप यह इस पूरा मूर्द था कि यह साड़ करते हुए नाट लगाई और नाट लगाने के बाद इस तरीके से मैंने फैब्रिक को अपने लिफ्ट पैट से जो ही निकाला तो अब देख सकते हैं मैंने साड़ी यहां पर चेंज कर दी थी क्योंकि उसका जो था फिर प्लेन आ रही थी तो मैंने वह साड़ी फिर हटा दी तो जितना प्रोसेसिंग में पहले श्राप कि थी मैनें नहीं दिखाया है डायरेक्ट में वही से झाल है यहां मैंने शाड़ी को स्किटिया था तो यहां पर मैंने अच्छे से आपने प्ऩेटि किया है साड़ी के फैब्रिक को इसे इस तरह से आपको याव को प्रमातिनी जैसे कि मैं यापपर करके दिखा रही हूँ, बच्ची फैब्री को साइड में टक करना है, और जो आगे का आपका बॉर्डर है, उसे लाके आपको अपने बेली बटन के एक इंची थोड़ा सा पीछे आपको करके टक करना है, जैसे कि मैं ने याप पर किया हुआ है, इस तर कर लिया है इसी तरीक से आप को अपने राइट लेग के भी साथ करना है जैसे कि मैंने लेफ्ट लेक के साथ किया हुआ है तो यहां पर इस तरह से मैंने फैबरिक को निकाला है इसे भी थोड़ा-सा मेजर करते हुए अपने बाधर को ले जाके पीछे तक कर लेना है, बॉडर के उपर बॉडर को रखके टक करना है, कि आपको थोड़ा सा बॉडर आपका जो है, पार आपकी टक कर लेना है, यहां, जी से यह आपर मैंने किया हुआ है, हाँ, कुछ मिष्टेक हो जाती है, जब हम ड्रेप करते हैं, क्योंकि उस वक्त ज्यादध thoughts नहीं आत पाते हैं दिमाग में कि हम क्या करें बस यह होता है कि आप लोगों के लिए कुछ new करना है कुछ नया करना है तो वो mistake बात में दिखती है जब हम लोग over wise करते हैं तो आप लोग ध्यान दीजिएगा कि वो mistake आप लोग ना करें क्योंकि आप करेंगे तो आप देखके करेंगे और चीजों को सीखके करेंगे हम लोगों को बस यह रहता है कि आपको करके दिखाना है तो कुछ नया करना है तो मैं try कर रहे हूँ तो try करने में थोड़ा बहुत look जो है इधर-दर हो जाता है आपको tight fitting के लिए पीछे से freezing के लिए भी आपको प्रिश डानी जैसे कि मैंने लेफ्ट वारे पैर के साथ के ते और जहां पर आपका fabric extra दिख रहा है उसे आपको टक कर लेना है पस ध्यान आपको यह देना है कि कोई भी कोई भी आप ड्रेप करें साड़ी की या किसी भी चीज की जहां से भी आपको कुछ लग रहा हो तो आप अपने हिसाब से उसे आजिश्ट कर सकते है उसके बाद बॉरडर से बॉरडर मैंने मिलाया है तो बॉरडर मेरा इधर दर ना हो इसके लिए मैंने एक पिन लगा ली है तो इससे मुझे आसानी हो जाएगी जमें बॉर्डर को बेर करूँगे तो आपके तमी पे जदा आपका टमी जो है प्लफी प्लफी सा ना दिखे तो इस तरी की से आपको करना है उसके बाद अपना एक्स्टा फैब्री को टक कर लेना है जैसे कि मैं आपके दिखा रही हुआ बाकी फैब्री को आपको घुमा के लाना है बॉर्डर को फिल से सेट करना अच्छे से और उसके बाद में आपको इस तरीके से बॉर्डर को आजिस्ट करना है जैसे कि मैं आप पर कर रही हूँ जो भी चीज़े मैं करना है तो यहां पर देख सकते हैं हमारा लुक लेकिन बॉर्डर है उसे भी आपको जो एकदम हाइड नहीं करना है थोड़ा सा वह भी आपका शो होता रहे इसके लिए पीछे जले बॉर्डर को सेट करें उसके बाद में आपने पीछे का बैक वाला आपका बॉर्डर है उसे सेट कर ले उपर का जो है इस तरह से और आपको तो कुछ यह इस तरीके की आपको ड्रेप देखने को मिल जाएगी बहुती न्यू तरीके से मैंने इस ड्रेप करने की कोशिस की हैं और अगर वीडियो आप लोग को पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेयर करिएगा अपने फैमिली एंट के साथ में और जह करें चैशना है कि इस पर अपको जो है मेरा दिख रहा होगा नाम इस्टाग्राम का और शेम नाम से मेरा मिया पर यह फेश्बूबूग भी है तो अपने फैब्रीच और करें और जहां पर बहुता है पिन लगाने की जरूरत है अपने पिन से फैब्रीक को सेट करने तो अपना लिया हुआ है मेरा फैब्रिक जो ही इस दुपटे का बनासी वाला है और इसे लेकर मैंने अच्छे से प्लिट में कर लिया था उसके बाद इस तरह के समय डुपटे को जो है वियर किया ले रही हूँ आप मैं थोड़ा से टाइट फिटिंग में कोली साड़ी करके दिखाएए उसके बाद मैंने आप अपनी जो है जूती वियर कर ली है इस तरह से तो फाइनल लुक आप मेरा देखेंगे मेरे चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्काइब करके बिल बटन को प्रेस करिएगा तो यह है मेरा फाइनल लुक और कैसा लगा आप लोगों को आप मुझे बिताईगा उसके बाद मैंने अपनी जो कमर का जो मैंने पल्लू डिर्प किया हुए है उसे ओपन करके और मैंने अपना जो है साड़ी का पल्लू बना के उसे डिर्प कर लिया था एक चीज़ में आ भी आप फॉलो कर सकते हैं इसे आपका नीबली लुक आएगा उसके बाद देख सकते हैं मैंने साड़ी का इस तरह से अपना फल्लू बना के सट कर लिया था और कैसा लगा आप लोग तो मिलती हूं नेक्ट वीडियो में कुछ नहीं जान का रही कैसा लभी वाचिए